Biscuit एक ऐसा स्नैक्स है जिसे हम सफ़र में भी ले जा सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं और मतलब चाय के साथ भी डेली खा सकते हैं। बट अगर बिस्किट हेल्दी है तो। जो बाहर से बिस्किट हम लाते हैं मोस्टली मैदे की होती है और वो बिल्कुल भी हेल्दी नहीं होती हैं। तो बिल्कुल हेल्दी बिस्किट की रेसिपी आज मैं लेके आई हूँ गेहूँ के आटे की। तो मैंने यहाँ एक कप गेहूँ का आटा लिया है, आधा कप सूजी ली है ताकि थोड़ा क्रंचीनेस इनमें आ जाए। चार से पाँच चम्मच मैंने घी की ली है। घी कितना होना चाहिए ये अभी आपको पता चल जाएगा। जब हम इन्हें बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देंगे तो हल्की सी ऐसे मुट्ठी सी बननी चाहिए, तो हमारा बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट वाले बिस्किट बनकर रेडी होंगे। अब आधा कप मैंने दूध लिया है और एक कप से बिल्कुल थोड़ा सा कम पाउडर शुगर लिया है। मैंने मिश्री ली है, मिश्री को थोड़ा सा पीस लिया था। मिश्री क्या होता है, बिल्कुल ठंडी होती है और हेल्दी भी होती है। और उस दूध को अच्छे से बिल्कुल मिश्री जब मिल जाए तो उससे हम डो रेडी करेंगे और बिल्कुल हल्का हल्का लेके ही डो रेडी करेंगे, ना ज़्यादा हार्ड और ना ज़्यादा सॉफ्ट। और बिल्कुल अच्छे से मैश करके ये देखिए हमारा डो रेडी हो चुका है और बिल्कुल इतना सा दूध हमारा बच चुका है। और इसे रेस्ट दे देंगे 10 से 15 मिनट का, ताकि जो सूजी है जितनी फूलनी है वो फूल जाएगी। यहाँ हमारी 10 से 15 मिनट हो चुकी है। हाथों पे थोड़ा सा घी से ग्रीस करके और ये देखिए बिल्कुल ऐसे पेड़े से बना लेंगे। बिल्कुल अच्छे से हमारी सूजी भी फूल चुकी है। जितने साइज को आपको चाहिए और जैसा शेप आपको देना है यहाँ आप दे सकते हैं। मैंने गोल शेप दिया है, जो गुड्डे के बिस्किट आते हैं ना, वही शेप आज हम बनाएंगे। ऐसे कोई भी ढक्कन आप ले सकते हो और ऐसे करके ऐसे थोड़ा सा हम इसका डिज़ाइन बना देंगे। क्या होता है जब डिज़ाइन वाले बिस्किट होते हैं ना तो बच्चे भी बहुत ही चाव से खाते हैं और देखने में भी बहुत ही प्यारे लगते हैं और बहुत ही जल्दी ये डिज़ाइन बनकर रेडी हो जाता है। ये देखिए हाथ से ही मैंने सारे डिज़ाइन बना दिए। कोई भी आप ढक्कन ले सकते हैं। ऑयल मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। मैंने यहाँ सरसों का ऑयल लिया है जो कि बिल्कुल घर का ऑयल है, तो बिल्कुल भी नुकसानदायक नहीं है। और इसमें हम मीडियम फ्लेम पे इन्हें अच्छे से हम पका लेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल भी हाई नहीं करेंगे, नहीं तो बिस्किट हमारे अंदर से कच्चे रह जाएंगे। और ये देखिए दो मिनट के बाद ही इन्हें धीरे धीरे से हम पलट देंगे ताकि अच्छे से दोनों साइड से ये बेक हो जाए। बहुत ही टेस्टी एंड हेल्दी स्नैक्स हैं और खाने में तो इतना लाजवाब है ना, आप मतलब इनका टेस्ट बाहर वाले बिस्किट से काफ़ी अच्छा लगेगा। आप चाहो तो आटे में थोड़े से ड्राई फ्रूट कट करके भी डाल सकते हैं ताकि बच्चों को और भी ज़्यादा दिखने में भी बहुत टेस्टी लगे। बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी है ये बिस्किट। जो बच्चे बाहर के बिस्किट बिल्कुल आदी हो चुके हैं उनके लिए तो बिल्कुल बेस्ट ऑप्शन है। तो आप घर पे बनाइए और उन्हें खिलाइए। और ये देखिए बहुत अच्छे से हमारे जो बिस्किट हैं वो बनकर रेडी हो चुके हैं। मैंने इन्हें टिश्यू पेपर पे निकाल लिया है ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो सोक कर ले। और ये देखिए पाँच से दस मिनट के अंदर ही बिल्कुल ड्राई ड्राई से बिस्किट लग रहे हैं ना, बिल्कुल मार्केट स्टाइल, और खाने में तो ज़बरदस्त है। सबसे बड़ी बात ये हेल्दी बहुत ज़्यादा है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा।